सचिन पायलट तो एक दिया है, वो तो अपने आप में चमक रहा। और राजस्थान की बात नहीं मैं करता, सचिन पायलट के पैर जहां जहां पड़े मिटी जाएगी, अशोक गहलोत तो मिटी लिए, लेकिन पूरी congress धराशायी हो जाएगी, ऐसा मेरा मानना है। राजस्थान की जनता के बीच में आप कंपेरिजन कर लो दोनों नेताओं का, अगर सौ मत है नब्बे लोगों ने सचिन पायलट के नेतृत्व में हाथ ना उठाए तो बात है नहीं आनी। सचिन पायलट तो ऐसे बाप की खून से पैदा हुआ जिसका पूरे हिंदुस्तान में एक पहचान होती है। गुर्जर समाज तो उनके नाम की कसम भी नहीं खाता, गुर्जर समाज को तो आप चाहे जहां इकट्ठा कर लो सचिन पायलट के नाम पे। congress पार्टी में हमेशा जो अच्छे काम करने वाले लोग थे उनका दमन होता रहा है, पहले से होता रहा है। कि भगवान की तरफ से भी congress का बुरा टाइम है, अगर ये सचिन जैसे व्यक्तित्व को इग्नोर करने का काम करेंगे तो स्वाभाविक रूप से congress पार्टी दमन हो जाएगा congress पार्टी।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हिंदुस्तान 24 पर और मैं आप सबके साथ विपिन चौधरी। राजस्थान में एक बार फिर से अशोक गहलोत ने सचिन पायलट की टांग खींचने का काम किया है, या यूं कहें congress पार्टी ने एक बार फिर से गुर्जर समाज की टांग खींचने का काम किया है। अब जिस तरीके से सचिन पायलट की टांग राजस्थान में खींची जा रही है तो गुर्जर समाज में इसको लेकर बड़ा रोष है और तीखी प्रतिक्रिया गुर्जर समाज की तरफ से आ रही है। इस पूरे विषय पर आज बातचीत करने के लिए हमारे साथ चौधरी राजकुमार जी मौजूद हैं, गुर्जर समाज के बड़े शुभचिंतक हैं। चौधरी राजकुमार जी, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका हिंदुस्तान 24 पर।
बहुत बहुत धन्यवाद विपिन जी।
राजकुमार जी, मेरा आपसे सबसे पहला सवाल ये है कि क्या अशोक गहलोत को सचिन पायलट से दिक्कत है या फिर गुर्जर समाज से ही दिक्कत है?
देखिए विपिन जी, जहां तक सचिन पायलट की बात है, सचिन पायलट तो एक दिया है, वो तो अपने आप में चमक रहा। और राजस्थान की बात नहीं मैं करता, सचिन पायलट के पैर जहां जहां पड़े, उत्तर प्रदेश में भी congress के लिए प्रचार करने के लिए आए, उत्तराखंड में भी congress के लिए प्रचार करने के लिए आए, जहां जहां सचिन पायलट की रैलियां हुई है वहां लोगों ने, गुज्जर समाज तो एक तरफा उनके साथ में था ही था, लेकिन दूसरे समाज के लोगों ने भी सचिन पायलट को मान और सम्मान देने का काम किया। जिस जिस रैली में उन्होंने जाके congress के पक्ष में प्रचार करने का काम किया, संबोधित किया जनता को, कोई मुझे एक सीट बता दो राजस्थान में जहां जहां सचिन पायलट जी गए हों और उन्होंने चुनाव प्रचार किया हो, वो सीट congress की झोली में ना गई हो। तो ये सारा का सारा बेनिफिट केवल सचिन पायलट के चेहरे से और सचिन पायलट की वाक प्रतियोगिता से।
सचिन पायलट के जनता के बीच में रहने से congress को लाभ हो रहा था, न कि अशोक गहलोत से। अशोक गहलोत की कार्यप्रणाली को आप देख लो, सचिन पायलट की कार्यप्रणाली को आप लोग देख लो। सचिन पायलट तो हमेशा जनता के बीच में रहे और जनता के बीच में जो भी मुद्दे, जो भी काम वो जनता के कर सके थे, चौबीसों घंटे रात दिन एक करके जनता का काम किया और इसीलिए उन्होंने congress पार्टी को सबसे ज्यादा फायदा राजस्थान के अंदर हुआ था। एक सौ एक सीटें congress पार्टी जीत का आई थी वो सचिन पायलट के नाम पे। या मुझे बता दो, या वहां अशोक गहलोत कोई चेहरा रहा हो तो मुझे बता दो। और congress तो इतनी बड़ी भूल कर रही कि अगर सचिन पायलट को इग्नोर करेंगे, उनको, ए, उनकी उस सियासत से मिटाने का काम करेंगे तो congress तो मिटी जाएगी, अशोक गहलोत तो मिटी लिए, लेकिन पूरी congress धराशायी हो जाएगी, ऐसा मेरा मानना है। सचिन पायलट तो एक चेहरा है और उस चेहरे से congress को बड़ा लाभ हो रहा था, लेकिन अपने आप को नुकसान में पहुंचाने का काम ये खुद ही कर रहे हैं, उसमें सचिन पायलट का कोई दोष नहीं।
अशोक गहलोत को सचिन पायलट से दिक्कत क्या है?
देखिए, अशोक गहलोत के दिमाग में तो ये बात है कि सचिन पायलट आपकी बराबर में आकर के हो सके राजस्थान में, राजस्थान को पूरा का पूरा राजस्थान सचिन पायलट के नेतृत्व में चला जाएगा और तू तेरा कोई नाम लेवा पानी देवा रहने का नहीं। ये तो अशोक गहलोत को समझ लेना चाहिए कि तू जो जिस सीट पर आज बैठा है ये है ही सचिन पायलट की देन, वरना जनता के बीच में, राजस्थान की जनता के बीच में आप कंपैरिजन कर लो दोनों नेताओं का, अगर सौ मत है नब्बे लोगों ने सचिन पायलट के नेतृत्व में हाथ ना उठाए तो बात है नहीं आनी। उसे तो दस परसेंट लोग भी नहीं चाहते वहां के। सचिन पायलट तो ऐसे बाप की खून से पैदा हुआ जिसका पूरे हिंदुस्तान में एक पहचान होती थी, राजेश पायलट जी की एक पहचान होती थी। जहां तक हमारे समाज की बात है, गुर्जर समाज की तो चलो बात, हम तो गुर्जर समाज से जुड़े हुए हैं, गुर्जर समाज तो उनके नाम की कसम भी नहीं खाता। गुर्जर समाज को तो आप चाहे जहां इकट्ठा कर लो सचिन पायलट के नाम पे, congress के नाम पे नहीं, सचिन पायलट के नाम पे गुर्जर समाज। लेकिन इन्होंने सर्व समाज की पॉलिटिक्स करी, सर्व समाज के लोगों के बीच में रहे, इनके पिताजी भी रहे और ये भी रहे। तो आप कंपैरिजन करा लो, चाहे हाथ खड़े करा लो राजस्थान की जनता के बीच में, चाहे आप अशोक गहलोत को उत्तर प्रदेश में ले आओ, चाहे उत्तराखंड में ले आओ, और इससे सचिन पायलट से इनका दोनों का कंपैरिजन करा लो। अगर जनता ने सचिन पायलट को कहा तो बात है नहीं है नहीं।
अशोक गहलोत तो कह रहे हैं कि जनता का नेता तो मैं हूं, आप देख लीजिए विधायक मेरे साथ हैं।
देखिए, ये सचिन पायलट को इग्नोर कर लो congress पार्टी, हम ये नहीं कहते, चूंकि congress पार्टी में हमेशा जो अच्छे काम करने वाले लोग थे उनका दमन होता रहा है, पहले से होता रहा है। लेकिन अब की बात यह है कि सचिन पायलट को एक तरफ निकाल दो और सचिन पायलट एक तरफ हट जाएगा। फिर ये देख लियो अगला चुनाव आने वाला है या दो हज़ार चौबीस में भी चुनाव आओगा, पार्लियामेंट के चुनाव आवेंगे, देख लियो congress को कितना फायदा होगा। और सचिन पायलट को, सचिन पायलट को अगर बागडोर मिलनी भी हुई जनता के हिसाब से तो वो तो दूसरे रूप में भी ले लेंगे। सचिन पायलट का वहां निर्दलीय के रूप में चुनाव करा लो, अशोक गहलोत का करा लो, चलो हम इसी बात को मान लो, दोनों का आमना सामना करा लो, जो सा सीट जीतेगा वही चीफ मिनिस्टर रहा।
सचिन सचिन पायलट के नाम से congress पार्टी ने राजस्थान में सरकार बनाने का काम किया, जैसा आप कह रहे हैं, तो congress हाईकमान को ये बात दिखाई नहीं देती है क्या? पहले जब मुख्यमंत्री बनने का नंबर आया उस समय जो है सचिन पायलट की टांग खींचने का काम किया, और अब एक बार फिर से सचिन पायलट के पास अवसर है तो अशोक गहलोत टांग खींचने का काम कर रहे हैं, तो हाईकमान को ये दिखाई नहीं देता क्या?
देखिए, हाईकमान को सब कुछ पता है, ऐसा नहीं है कि पता नहीं है, और हाईकमान को ये लोग उन्हीं के लोग गुमराह कर रहे हैं। प्रियंका जी का मैंने एक बयान सुना था, प्रियंका जी सचिन के पक्ष में बोल रही थी, लेकिन उन्होंने उनकी आवाज़ को भी दबा लिया। तो मैं तो यही कह रहा कि भगवान की तरफ से भी congress का बुरा टाइम है। अगर ये सचिन जैसे व्यक्तित्व को इग्नोर करने का काम करेंगे तो स्वाभाविक रूप से congress पार्टी दमन हो जाएगा congress पार्टी का, और congress पार्टी कोई बचा नहीं पाने का। अशोक गहलोत तो क्या बचाओगा, इनका जो राष्ट्रीय नेतृत्व है वो भी डूबता ही चला जाएगा। तो मेरा तो मानना यह है कि अगर congress को, congress के राष्ट्रीय नेतृत्व को भगवान सद्बुद्धि दे तो इन्होंने तो राजस्थान में सचिन पायलट को ही सामने रखना चाहिए और सचिन पायलट को ही वहां का बादशाह बनाना चाहिए।
सचिन पायलट चापलूसी नहीं करते हैं क्या? आपको क्या लगता है कि अशोक गहलोत congress हाईकमान की ज़्यादा चापलूसी करते हैं, इसलिए congress हाईकमान उन पर मेहरबान रहती है?
देखिए, अगर सचिन पायलट या सचिन पायलट के स्वर्गीय पिताजी राजेश पायलट जी चापलूसी करना चाहते तो वो तो इन्होंने तो बहुत फायदा हो जाता। इस परिवार के बस की यही बात नहीं है, चापलूसी ये करते नहीं, गद्दारी किसी से करते नहीं, चापलूसी करते नहीं, लेकिन पार्टी से या पार्टी नेतृत्व से गद्दारी भी नहीं करते, ये इनके खून में नहीं है। चूंकि हमने पायलट जी को भी देखा, चंद्रा स्वामी, चंद्रा स्वामी जी का बड़ा नाम उछड़ा congress में, और राजेश पायलट जी जब जा गृह राज्य मंत्री होते थे, और हमने एक शादी में देखा था कि ये बार बार उनसे बात करनी चाह रहा था चंद्रा स्वामी, लेकिन राजेश पायलट ने उसकी तरफ को नजर करके उससे बात करनी नहीं चाहिए। वो तो ऐसे खून की औलाद है, ऐसे व्यक्ति की औलाद है। तो सचिन पायलट क्यों चापलूसी करेगा भाई? सचिन पायलट तो मेहनत करता है, फसल तैयार करता है, और जब उसकी फसल तैयार है तो काटेगा भी सचिन पायलट ही, अशोक गहलोत क्यों काटेगा? और ये अगर जबरदस्ती काटना चाह रहे तो काट लो, यही दफन हो जाएंगे। सचिन पायलट का कोई बिगड़ने वाला नहीं। सचिन पायलट के साथ में तो जन समर्थन है और वो जनता का बादशाह है, जनता का बादशाह रहेगा।
नहीं, एक बात तो बताइए आप जो है सचिन पायलट तो लगातार फसल बो रहे हैं, उसे तैयार भी कर रहे हैं, उसे सींच भी रहे हैं, लेकिन जब फसल काटने का नंबर आता है तो एक तरह से दनाती लेकर वहाँ पर अशोक गहलोत पहुँच जाते हैं और उस फसल को काट ले जाते हैं।
देखिए, जितनी धिंगा मारी या यूं कहिए जितनी बेईमानी congress और अशोक गहलोत कर सके थे उतनी इन्होंने कर ली। अब तो congress को इसी में, congress की भलाई इसी में है कि सचिन पायलट को इग्नोर ना करके सचिन पायलट का जो हक है वो congress पार्टी की तरफ से इनको दिया जा और इन्होंने राजस्थान के चीफ मिनिस्टर बना जा तो congress जिंदा रह सके। अन्य congress राजस्थान में तो गई ही गई, लेकिन कहीं भी किसी और प्रदेश में भी पनपने की नहीं।
सचिन के पक्ष में पूरे देश से गुर्जर समाज आवाज़ उठा रहा है, तो क्या ये मान लिया जाए कि सचिन राजस्थान के ही नेता नहीं रहे बल्कि अब पूरे देश के नेता बन चुके हैं और खाली गुर्जर समाज के नेता नहीं रहे बल्कि सर्व समाज के नेता बन चुके हैं?
देखिए, गुज्जर समाज तो इसलिए जोड़ा जा कि हमारे समाज से वो पैदा हुए, वरना राजेश पायलट जी भी और सचिन पायलट जी भी सर्व समाज की राजनीति करते हैं, सर्व समाज उनके साथ में खड़ा है। क्योंकि हम ही लग जा कहन कोई कौन सी टोन सी ऐसी नहीं कोई एक समाज से जीती जा सके। अभी उत्तराखंड में पीछे असेंबली के चुनाव थे, यहाँ सचिन जी आए, जिस जिस विधानसभा में उन्होंने काम किया वही विधानसभा सीट जीत ले गए। तो ये सारी सीटें किसकी जीती हुई थी? कौन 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 व्यक्ति आता है यहाँ congress के? अशोक गहलोत आए नहीं चुनाव प्रचार के लिए, सचिन पायलट जी आए थे और सचिन पायलट जी आए, उनको इतना जन समर्थन हमारे समाज ने तो दिया ही दिया, भाई हमारे तो समाज का बेटा है, हमारे तो सम्मान है, हमारा तो दीपक है इसलिए पूछो। लेकिन दूसरे समाज के लोग भी उनसे जुड़े और जहां जहां उन्होंने प्रचार किया वहां वहां congress पार्टी जीती। और अगर अशोक गहलोत के नेतृत्व में कोई सीट निकली हो तो मुझे बता दो, कहीं सीधा सीधा उनका हो रहा हो। और ऐसी सीटें में राजस्थान में 101 सीटें congress ने जीती थी, ऐसी सीटें मैं आपको वो संख्या गिनवा दूंगा जहां सचिन पायलट के नेतृत्व में, सचिन पायलट के चुनाव प्रचार में स्टार प्रचारक वहां के रहे, सीटें निकली और congress ने मानना भी उनको, उन्होंने congress को मानना भी। आप प्रियंका को पूछ लो ईमानदारी से, राजनीति से हटके प्रियंका को पूछ लो कि वहां राजस्थान में कौन मजबूत है। अगर उन्होंने कहा कि सचिन पायलट मजबूत है तो बात है नहीं है नहीं, मेरा कहना तो ये है।
जब priyanka gandhi ये बात जानती हैं तो अशोक गहलोत के दबाव में congress हाईकमान है क्या? priyanka gandhi, राहुल गांधी, सोनिया गांधी, क्या अशोक गहलोत priyanka gandhi, सोनिया गांधी और राहुल गांधी से भी बड़े नेता बन गए हैं?
देखिए साहब, वहां कुछ छुपे हुए चेहरे हैं। इंदिरा जी तो उन लोगों से बड़ी होशियार रहती थी, होती तो थी चापलूसी इंदिरा जी के ज़माने में भी, हमें रामचंद्र दास जी बता रहे थे कभी कभी होती थी, लेकिन वहाँ उस टाइम पे बहुत अच्छे अच्छे लोग भी थे, भाई विश्वनाथ प्रताप सिंह थे, नटवर सिंह जी थे, बहुत लोग थे इस टाइप के। लेकिन अब जा, अब मान लिया प्रियंका जी, आप तो देखो पत्रकारिता का आपका काम है, प्रियंका के बारे में तो लोगों ने जब congress पार्टी ने अपना एक अभियान चलाया था तो प्रियंका के माफी काफ़ी लोगों की आवाज़ उठी थी, मतलब कुछ लोग भरोसा करते थे प्रियंका पे। लेकिन अगर ये ऐसे चाटुकार लोगों की दबाव में ना होते, राहुल जी, सोनिया जी, तो congress का ये हर्ष नहीं होता। सचिन जैसे लोगों को काम करने का मौका मिलता, काम करने की ताकत देते, तो कुछ और ही होता मामला। तो ये तो चापलूसों के चक्कर में रहे, इसीलिए congress पार्टी दफन होती जा रही है और आगे भी जागी, इसे कोई बचा नहीं सकता।
आप अभी थोड़ी देर पहले पूरे देश के गुर्जरों की बात कर रहे थे, लेकिन राजस्थान के ही जो गुर्जर विधायक हैं वही सचिन के साथ नहीं है। अगर वो लोग सचिन के साथ कुछ वर्ष पहले होते तो आज सीएम सचिन पायलट होते।
देखिए, उन लोगों के दिमाग में उन्हें लालच है अपनी सीट का, अपनी विधानसभा का, अपनी विधायकी का, कि थारी ये ना छिंजा, वरना अंतर्मन से, अंतरात्माओं से तो वो चाह रहे कि सचिन की अनदेखी हो रही। ऐसा नहीं है, चूंकि अभी आपने सुना होगा विजयबैंसला जी और लोग भी, कितने लोग बोल रहे हैं सचिन के पक्ष में, और वो गिने चुने लोग नहीं, मैं ये कह रहा हिंदुस्तान का पूरा गुज्जर समुदाय सचिन के पक्ष में बोल रहा और सर्व समाज के लोग बोल रहे।
सवाल ये है कि यदि congress हाईकमान सचिन पायलट को राजस्थान में मुख्यमंत्री बनाता है तो गुर्जर समाज की भूमिका के बारे में मैं आपसे सवाल कर रहा हूं, तो गुर्जर समाज किस प्रकार से 2024 के लोकसभा चुनाव में congress पार्टी को फायदा पहुंचाने का काम करेगा, congress पार्टी के पक्ष में खड़ा होगा या नहीं?
देखिए विपिन भाई, पहली बात तो मैंने ये कहा कि सर्व समाज के लोग सचिन को सपोर्ट करते हैं और गुज्जर समाज के लोग तो करते ही करते हैं, लेकिन अगर ये हमारे आदमी को सम्मान देने का काम करेगी congress पार्टी तो निश्चित रूप से हम भी सम्मान देने का काम करेंगे। और जब हमारे आदमी को अपमानित करेंगे ये लोग, उनकी की हुई मेहनत को भी नहीं देने के, तो हमारा congress से क्या ताल्लुक है? congress के विरोध में काम करेंगे और सचिन पायलट को जहां सम्मान मिलेगा हम वहां सम्मान देने का काम करेंगे। तो ये तो समाज के उसकी बात है, हमारे समाज से हम समाज को इग्नोर थोड़ा ही कर देंगे। समाज तो सर्व मतलब सबसे बड़ी चीज़ है, व्यक्ति विशेष के लिए एक समाज होना, समाज का होना बहुत बड़ी चीज़ है। समाज सर्वप्रथम है हमारे लिए।
चलिए, तो चौधरी राजकुमार जी का कहना है कि सचिन पायलट गुर्जर समाज से हैं और यदि congress पार्टी सचिन पायलट को सीएम बनाती है, गुर्जर समाज को सम्मान देती है, तो राजस्थान में 2023 के विधानसभा चुनाव में तो congress को फ़ायदा होगा ही, इसके साथ साथ 2024 के लोकसभा चुनाव में भी गुर्जर समाज congress पार्टी का ये ऋण उतारने का काम करेगा। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही, अगली वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक बने रहिए Hindustan 24 के साथ। नमस्कार।